Very good morning all of you. और SHARES की BLANCESHEET को आगे कंटिन्यू करते हैं। लास्ट क्लास में मैंने आपके साथ एक क्वेश्चन डिस्कस किया था, आज एक और क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। जल्दी से क्विकली आपको रिवाइज करा देता हूँ। मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि मेन कैपिटल होती है सब्सक्राइब्ड कैपिटल, जो पब्लिक खरीदती है, और सब्सक्राइब्ड कैपिटल के अंदर तीन पार्ट होते हैं, पास, कंपार्टमेंट, फेल। पास का मतलब होता है जिन्होंने सारे पैसे दे दिए, जिसको हम बोलते हैं subscribed fully paid up. Compartment का मतलब होता है subscribed but not fully paid up. Compartment का यहाँ पे रेलिवेंस होता है कॉल्स इन एरियर। इसका मतलब आपने पैसा नहीं दिया है बट अभी भी आपके शेयर फोरफिट नहीं हुए हैं, तो उसको बोलते हैं कॉल्स इन एरियर्स। और लास्ट पार्ट होता है जब आपके शेयर फोरफिट हो जाते हैं, जिसको हम बोलते हैं फेल। तो ये हमने आपको रिवाइज कराया था। एक और क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, आइए जरा इसको हैंडल करना सीखते हैं। बेटा स्टार्टिंग की जो कैपिटल्स होती हैं, अगर मैं स्टार्टिंग की कैपिटल बताऊं ऑथराइज कैपिटल, तो ऑथराइज्ड कैपिटल का एक और नाम होता है रजिस्टर्ड कैपिटल और एक और नाम होता है नॉमिनल कैपिटल। दूसरी कैपिटल है आपकी इश्यूड कैपिटल, और मेन हमारा मेन फोकस रहता है सब्सक्राइब्ड कैपिटल के अंदर। तो चलिए जरा क्वेश्चन को देखते हैं फटाफट, इसमें क्या-क्या लिखा हुआ है। ऑथराइज कैपिटल आपको क्वेश्चन में दे रखी है और रुपीस में दे रखी है। कह रहे हैं 50 लाख की ऑथराइज कैपिटल है और ये 50 लाख कैसे निकाला आपने, 25,000 शेयर और एक शेयर है 200 का। तो यहाँ पे लिख देते हैं authorise capital 25,000 shares at the rate of 200, तो फाइनली कितनी आ गई, 50 लाख। और मैंने आपको बताया था ऑथराइज कैपिटल पे क्या करना है आपको, डबल लाइन, सिर्फ प्रेजेंटेशन वाला पार्ट है, इसको टोटलिंग में काउंट नहीं करेंगे। उसके बाद लिखा है आउट ऑफ this, यानी इस 25,000 में से कंपनी ने इश्यू कितने करे हैं, सिर्फ 12,000 शेयर। तो इश्यूड कैपिटल भी आ गई हमारे पास 12,000 share at the rate of 200। तो 12 टू ज़ा कितना हो गया, 24। तो 12,000 12 लाख और ये हो गया 24 लाख। ऑथराइज कैपिटल, इश्यूड कैपिटल दोनों का दोनों पार्ट हो गए खत्म। मैंने आपको पहले भी बताया था, आज फिर बता देता हूं, आपके कोर्स में सिर्फ शेयर कैपिटल पार्ट है, ना ही सिक्योरिटी प्रीमियम आएगा, ना ही कैश आएगा, ना ही बैंक आएगा, ना ही कोई जनरल रिजर्व आएगा। सिर्फ किस पे ध्यान देना है, शेयर कैपिटल पे। हो सकता है क्वेश्चन आपको कंफ्यूज करे सिक्योरिटी प्रीमियम देके। इस क्वेश्चन में भी आप देखेंगे तो आपको सिक्योरिटी प्रीमियम देगा। बेटा आंख बंद करके प्रीमियम पे लगाना है क्रॉस। आगे चलते हैं। तो इशू करे 12,000 SHARES और लिखा हुआ है at a premium of 10%, यानी सिक्योरिटी प्रीमियम को हम करेंगे इग्नोर।
नीचे बता रहे हैं अमाउंट पेबल ऑन एप्लीकेशन में है सिक्सटी रुपीज, अलॉटमेंट में है sixty including premium and thirty first call, balance on final call. तो जरा यहाँ पे लिख लेते हैं, प्रीमियम को आपको इग्नोर करके चलना है। तो मैंने यहाँ पे लिखा एप्लीकेशन है सिक्सटी, अलॉटमेंट मैंने लिखा फिफ्टी, फिफ्टी नहीं दो सौ रुपये का शेयर था और प्रीमियम था दस परसेंट, दो सौ रुपये का शेयर दस परसेंट प्रीमियम यानी बीस रुपये हो गया हमारा प्रीमियम। तो सिक्सटी में से अगर हम ट्वेंटी हटा दें तो मेरे पास एक्चुअल अमाउंट आएगा फोर्टी। फर्स्ट कॉल है थर्टी रुपीज़ की, बताइए बैलेंस कितना बचा। दो सौ रुपये का शेयर था तो सिक्सटी और फोर्टी वन हंड्रेड थर्टी, कितना बैलेंस बचा, सेवेंटी बच गया बैलेंस। तो ये मैंने आपको बता दिया, इसके अंदर दस परसेंट प्रीमियम हो गया बीस रुपये, दो सौ बीस का शेयर इस इस तरह से इन्होंने डिवाइड कर रखा है। ये हमारा आ गया application, allotment, first call and final call. पहले तो आपको इतना पार्ट समझ आना चाहिए कि प्रीमियम को हमें बीच में नहीं लाना, प्रीमियम को मैंने क्या कर दिया है, इग्नोर कर दिया है। अब आगे चलते हैं, पब्लिक ने अप्लाई कितने शेयर करे हैं, ग्यारह हजार। यानी सर मेन कॉन्सेप्ट तो ये है ग्यारह हजार पब्लिक ने मांगे हैं, सब्सक्राइब कितने करे हैं, ग्यारह हजार। अब ढूंढना है इस ग्यारह हजार में से पास, कंपार्टमेंट और फेल। आइए जरा ढूंढना स्टार्ट करते हैं। इस ग्यारह हजार में से all the money was duly received, सबने ही पैसे दे दिए हैं, सबने पैसे दे दिए, यानी सारे के सारे क्या हो गए हैं, पास। पास का मतलब subscribed and fully paid up, सारे के सारे ग्यारह हजार SHARES इंटू टू हंड्रेड, कितना अमाउंट आ गया, ट्वेंटी लाख, ट्वेंटी टू लाख, ग्यारह इंटू दो twenty two lakh. Subscribe and fully paid up है नहीं, फोर फीचर है नहीं, नेट आंसर, नेट आंसर आ गया ट्वेंटी टू लाख, और यही नेट आंसर हम लिख देंगे ऊपर। खत्म बेटा, खत्म हो गई आपकी कंपनी की BLANCESHEET, कहीं कुछ भी नहीं लिखा था। नीचे पढ़ भी लेते हैं, schedule third part one of companies act 2013 के अकॉर्डिंग सिर्फ Share Capital बताना है बेटा, सिर्फ Share Capital. इसका मतलब सिक्योरिटी प्रीमियम को आपने क्या करना है, इग्नोर। मैंने भी यहां से इग्नोर कर दिया था, मेन पॉइंट प्रीमियम का था और क्वेश्चन आ रखा है 2013 में। तो ऐसी छोटी-छोटी वीडियोस के साथ और कुछ क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।